आज कोई अगर बेहतरिन उनिवर्सिटी की बात करें तो हमारे दिमाग में आता है उक्सपर्ट, कैंबरीज, स्टैंडफोर्ड जैसे उनिवर्सिटी का नाम आता है लेकिन कुछ समय पहले बात कुछ और ही थी 1600 साल पहले लेकिन बात कुछ औरी थी तब थी नलंदा उनिवर्सिटी जो की सबसे पुरानी उनिवर्सिटी में से एक है मेरी मौजूदगी नलंदा के नलंदा खंधर में है जिसका अफसेस अभी भी नलंदा उनिवर्सिटी का आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा सेस भी दिखाऊंगा और जो भी गाइडर यहां के हमारे साथ अनिल जी है और यह पूरा नलंदा खंडर के हरे को बताएंगे कैसे बक्तियार खिलजी ने इसको डिस्ट्रॉय किया है सारा कुछ बताएंगे आगे की जनकारी बिसेस जनकारी हमसर से जानेंगे जहां के विश्विद्याले है नलंदा की कहानी शिक्षन चुरी बीसी से सुरू होता है जब यहां आम का वागीचा था यहां बुद्धा भगवान आये थे और बुद्धा भगवान में दो शिश्य बनाया था मुगलाना इन शारी पूत्रा मुगलाना की शमाधी सांची स्थूप नौमी मेराजा देवपाल ने भी इसका पिस्तार किया था यह दस किलो मीटर लंबा पांच किलो मीटर चौड़ा था एट ए टाइम यहां दस हजार चातर और देर हजार प्रोफेशर पहने पढ़ाने के काम में लगे हुए थे लेकिन बारहमी शताबदी में तुर्किस्ता नाकर मनकारी वक्तियार खिंजी का अटैक हुआ नालंदा पे नालंदा को जला दिया गया था यहां तीन बरी-बरी रिच लाइबरेडी थी जिसका नाम रत्न शागर रत्न दधी रत्न रंजका था इतनी कितावें थी उनमें जब जलाई गई इप इस विदियाले छे महीन लगातार जलता रहा था ऐसा एविडेंस राप्त होता है फिर धीरे धीरे करके भुकम पे दव गया था इस तरह से एक पहाडी के जैसा देख रहे हैं पूरा इमारत इस तरह से दवा हुआ था अभी एक बर किलो मीटर की जो खुदाई हुई है हम लोग यहां देख सकेंग बाके एरिया पर गाउं बसा हुआ है फुदाई बंध है यह मतलब पूरे कितने में फैला हुआ है अभी औरिजनल यह दस किलो मीटर लंबा पांच किलो मीटर चोड़ा में था अभी एक बर किलो मीटर की जिप खुदाई हुई है तो यह एक्सकेवेशन प्राग्रेस की त रहा था यह देखिए एक्सकेवेशन प्राग्रेस की तस्वीर है कितने लेवर लोग इनके खुदाई में लगे हुए थे इसके मादियम से आपको पता भी चलेगा हां कि अंदर में यह सब मिला है यह औरिशनल है नालंदा का जो भी प्रमान मिलता है वहिंसांग की डाइर इस विद्यारे में जो एड्मिशन का प्रोसेस था वो बहुत कठिन था यहां पर चार बरे-बरे गेट हुआ करते थे और चारों गेट पर द्वारपाल खड़े होते थे द्वारपालों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों का शही जवाब देने के बाद किसी विद्यार करते थे और चारों गेट पर द्वारपाल खड़े होते थे द्वारपालों के द्वारा पूछे गए प्रश्नों का सही जवाब देने के बाद किसी विद्यार्थी का एड्मिशन यहां होता था ऐसा इंसान नहीं बढ़नन किया था में गेट अभी तक नहीं मिला है अधर अधर कंट्री से लोग आते हैं आप देख़ी सकते हैं यहां अधर कंट्री चाहिना जाए थे पर हमेशा घुमने के लिए आते रहे हैं टूरिस्ट और इसका आपको प्रवान देखने को मिल जागा इस खंडर का नालंदा को अभी तक औरिशनल गेट नहीं मिला है वो दिवाल काट करके रास्ता बनाया हुआ है जिससे हम लोग इंटर करेंगे और उशिश बापिश बाहरा है और इसनल गेट नहीं मिला है यह नालंदा का नया गेट है जब और इसनल गेट नहीं मिला यह रास्ता दिवाल काट करके बनाया हुआ है यह छोटा छोटा गढ़्धा यह गढ़्धा नहीं कमरा है और एक कमरे में एक लोग रहते थे वो दर्वाजा होता था और यहां चछत होता था जब बाई नेचर यह बिल्डिंग टूट जाता था दूसरा राजा इसको बंद करके ऊपर दूसरा या तीसरा फ्लोर का निर्मान करते थे यह बह अभी का बना हुआ है जी यह अभी का है यह देखे आपका औरीशनल कंस्ट्रक्शन है यह जो जला था नरंदा उनिवर्शिटी इस ही का है है हां इस बचा हुआ है जिसमें लगता कि इट के ऊपर इट चिपकाया हुआ है जबकि चूना सुर्खी माटी बेल कारस गूड औ किसमें कितना कलर है कितना अच्छा लगरा है वह आप देख सकते हर दो अपस में इंटर कनेक्टेट थे एक से दूसरा जुड़ा हुआ था बीच में कौरीदोर्र था मैंन गेट नहीं मिला तो इस रास्ता दिवाल काट करके बनाया हुआ है तो तो भी इन American है और वो चैति है चैतिमाने बौध मंदिर इलोहे का रहे इस बाद में लगाया गया है इनको बचाने के लिए चुकि इसका रख्रकाव भारिश्रकार पुरातत्या कर रही है यह सब चौकोर स्थान धियान करने का जगा जहां पैट के लिए साधना करते थे अब देखिए हम अब हम एक होस्टल में जा रहे हैं जहां इंट्रेंस पे दोनों तरफ में भगवान बुद्ध की मूर्ती थी लोग अंदर जाते थे बाहर आते थे मूर्तियों को नमशकार करके इनका मंत्र होता था नमो तश्य भगवत्यो अरहतो शमाश्य उधश्य उध्धम स्रणम लगाया जाता था एक क्या चीज़ा से पहले वाला मेटेरियल चूना सुर्खी माटी बेल पर सिमेंट तो इसमें एक दम नहीं लगा है यह देखिए आपका यह सब कटिंग अभी किया गया है मगर यह देखिए नालंदा के जलने की दागे है तेमपरेचर इतना हाई था कि इट भी पिघल गया है यह सब पिघला हुआ है बिल्कुल देख सकते हैं आप जूम किजिए का थोड़ा से इसको पासमा के पूरा इट पिघल गया यह देखिए लगा तार छे महीने जलने के बाद भी अस्तित्व में है आज के टाइम में को एक घर थोड़ा सा भी जलता ह है तो खाक हो जाता है अंदर आपको हम ले के चल के दिखाते हैं बातरूम इसका कैसा था यह दोनों अशनान कर रहे हैं यह सब में लकडी का था लकडियां जलने के कारण चहते गिर गई है यह देखिए आपका यह ओरिशनल कंस्रेक्शन है कितना स्मूथ दिखाई पर रह जाता था लेकिन उपर का बिल्डिंग के वादे टूट गया है कौन सा मंत्र मतलब गुंजते रहता था बहुत सा वीडियो में देखे हैं मंत्र गुंजते रहता था यह सब एक्सकेवेशन प्राग्रेश की तस्वीर है धीरे धीरे करके जो खुदाई किया गया शब में बड़ा बड़ा लकडी का दर्वाजा जिसका चौकत लगता है यह देखिए और यह लाइट शेल्फ है दीपक रखने का जगा अंदर यह बुक शेल्फ है किताब रख लाइट शेल्फ है दीपक रखने का जगह वहां से दीपक लाकर के लोग यहां पढ़ते थे यहां पे लाइट रखा जादा था और दीवाल का मुटाई देख रहे हैं इतना मोटा मोटा है ते नेचुरल एर कंडिशन बना होता था गर्मी के दिनों में ठंधा ठंधा के द टोटल साड़े 11,000 कमरे थे पूरे नालंदा विश्विद्याले के अदर अभी 11,000 कमरे था चुक्क हमने बताया 10,000 चात्र और 1,500 प्रोफेशर थे इसमें कितने सब्जेक्ट की पढ़ाई होती थे इस तरह का एक शवार सब्जेक्ट की पढ़ाई होती थी और हर एक प्रिश्टल का आंगन इनका क्लासरूम होता था यह लेक्चरल स्टैंड है यहां से पीटर इन हैं पढ़ाते थे यह लेक्चरल स्टैंड है यह पत्थर के जगात पीलर था जिससे इनकी छटे ठिकते थी बने गुरकुल जैसा पढ़ाई होता था वो बगर में देखे सम्मेहात सेखते बाकिश्मे में आयरवेदिक दवाई बनती थी गुरकुल जैसा प्रहय होता था यह जगा जगा पर धनुश के जैसा चिन नीला है जो राजा कुमार गुप्त का निशानी था इस वाज दिनेशन से मुल अब गुप्त पर यह दोनों अश्टोरूम थे जह एक कमानीदार छथ है आज से 1600 साल पहले कितना इंपोर्टेंट आज आपके हाँ था आप इसको देख सकते हो बिदाउट सपोर्ट आज भी अच्छत जसकतर स्टिका हुआ है कुछ भी नहीं हुआ है छे महीने लगातार जलने के बाद भी ऐसा ही है और नीचे मतलब के अच्छ था नीचे बनावा से यही जो देख रहे हैं यहां से दो बड़ा-बड़ा मटका पर चला हुआ चावल मिला है वो नालंगा मुजय में रखी हुई है यहां से जो भी शा बचा हुआ है मतलब नालंदा आने वाले पढ़ने वाले पढ़ने वाले शब को वेलकम कर रहा है इस कुछ जरूरी नहीं है वो कुछ लोग आते हैं रिलिजियस भावना से बुद्धिश लोग समें डाल दे यहां देखे कितनी अच्छी टेक्नोलोजी आपके पास आज सी रिख जार साल पहली थी शुलोसौ साल पहली था ठीक कोदाम के शामनी हम अजवान बुद्ध का विशाल मूरती होता था इस मूरती को लाइट वीट करने के लिए धर और यह दो पत्थर लगा हुआ है जो देखने के लिए साधारन लग रहा है निकिन साधारन है नहीं यह You see, it is glazing now. It is sparking now. देखे अभी वे कितना यह श्पार कर रहा है, कितनी ग्लेजिंग है इसमें, कितनी चमक है देख सकते, तो यह शाधारन पत्थर नहीं, रियल में यह माई काश्टून है. उस शमय में यह दोनों पत्थर पर कॉपर प्लेट लगाया जाता था. जब शुर्जी या चंद्रकिर ने पड़ती थी, लाइट सीधा मूर्ती पे, रिफ्लैक्सर होता था, तो यह श्पार कितनी अच्छी टेक्नोलोजी थी, आप इसका अध्यन कर सकते. नालंदा की एक नई कहानी भी है, जिसको साइथ आप अपने मॉवाइल पर पढ़ा होगा, इस पूरे दुनिया में वाइरान नीज हुआ था, अभी यूटूब पैनल पर है. एक जनवरी 2017 को भुटान के महारानी का तीन साल का बच्चा नालंदा घूमने आया था, यह उपर जाने के लिए बहुत रिजिड हुए, हाइफाई फ्रेमली के बच्चे थे, जब उन्हें उपर जाने का प्रमीशन किया गया, उपर के उन कमरों को बढ़ा गौर से देखा जब वो बच्चा बैक हो रहे थे, वो कोना के कमरा को उन्हें बताया, यह हमारा कमरा है, आठ सो चोवीश चाल पहले हम इस कमरे में रहा करते थे और मेरा नाम वेरोचना था, हिस्टिक अंसार वेरोचना एक हाई ए टीचर थे यहाँ पे, हकीकत क्या है नहीं कहा जा सकता, लिखिन पूरे बुधिश लोग उसे सत्य मानते हैं, इसमें टोटल कितने सब्जेक्ट की पढ़ाई होती थी सर, लगवग, एक शोवाट, एक शोवाट, सब्जेक्ट एक शोवाट था, किन्तु भीश है, पाली था, लैंगवेज पाली था, पाली लैंगवेज में पढ़ अलोवर बर्ड, बट मैक्सरम फ्रोमेशियन करते हैं, यह देखिये, ब्लॉक के अंदर एक गुफा हुआ करता था, जिसके अंदर बैट करके लोग ध्यान, शाधना, योग करते थे, इसके अंदर भी? यह, इसके अंदर भी? यह, इसकी उचाई इतनी है, लंबाई वहाँ तक है, इसमें एक बार में एक वेक्ति अंदर बैठ करके ध्यान कर सकते हों, ध्यान करनी का वोग भी? इसकी हाइड कितनी है सर्थ? वही बस ताप किया बैठ सकते हों, यहां पर भगवान बुद्ध का मूर्ती हुआ करता था, यह मूर्ती का ओरिजनल चरंचिन बचा यह बहुत इनर्जेटिक है, यह हमारा आपना थी, भगवान बुद्ध के मूर्ती का वो ओरिजनल चरंचिन बचा हुए, तो नालंदा की खुदाई दो लाइन में हुई, एक लाइन सेम टूसे मिधर 11 होस्टल, यह दूसरा लाइन 11 मंदिर, जिसका यह प्रधान मंदिर है इसका नाम है शारी पुतरस्तोपा, जो भगवान बुद्ध के प्रिये शिश्य थे, जिनकी यादगारी में बनी थे, यह अंदर से पुरा पैक है, इसके उपर बुद्ध का बहुत पुरा मूर्ती था जो तूट गया है, इनके आसपास अभी भी कुछ बुद्ध मूर्ति आप दिवालों पर देख रहे हैं, मगर जो यहाँ पर गोल गोल जैसा है, चौकोर वाला ध्यान करने का जगर गोल वाला शमाधी है, जो भी द्यार थी या प्रोफेशर वाई नीचर मर जाती थे, मरने के बाद उनके डेड़ वाड़ी को घर भेजना संभव था नहीं, यह पर उनके धर्मरीतिक अंसार दफना के या जला के राख को रख करके शमाधी मनाई जाती थी, अब यह डैमेज हो गया, इसलिए रेलिंग दिया हुआ है, इसके बाद जाना मना है, यहां के बाद बढ़ करके लोग फोटो लेते हैं, या ध्यान करते हैं, सब मंदिर इसी त रखा था, यदि बेना दवा खिलाए लोग हमें ठीक कर दें, तो मैं उनको इनाम दूगा, यहां के अर्विदिक डाक्टरों ने उनको बेना दवा खिलाए ठीक किया, दवा ऐसे खिलाया गया, कि उनके धर्म, ग्रंत के पन्नों में दवा का लेप लगा दिया, जब वो त लगा लगा करके पन्ने को टर्म करते गए, तो ऐसा भी कहा जाता है कि उनकी बिमारी ठीक हो गए, दवा चुके अपने गया, तो उन्हों निफशिर इसको नहीं आम के जगह पे सोचा की दिला देना चाहिए, तो बहुत बुद्धिमान लोग है, ऐसी भी कहानी है, मगर ऐ इसा भी कहा जाता है, इस अभीता सुल्सक्रिप्ति को ब्रवाद की गई है, यहां पर में ग्यान देने के लिए कौन को नहीं थे सब बड़े-बड़े जो स्कॉलर थे, मैंने नाम बताया कुछ का, नरोपा, तिलोपा, दिरूपा, मर्पा, गुरूपदमशंभवा, शान् तिरक्षिता, आर्जदेवा, पश्यूबंधु, अशंगा इस अब नाम आता है, आप देख रहे हैं शहर का सबसे लोगत्रिय चैनल नालंदा काईंस